Hello everyone, welcome to Wealthy Wisdom. देखिए, मार्केट में आजकल Credit Card के इतने ज़्यादा ऑप्शन है कि अगर आप इनके बारे में जानने के लिए जाएंगे तो फिर आपका सर चकरा जाएगा। किसी बैंक का Credit Card कुछ ऐसी चीज़ें ऑफर करता है जो दूसरा कार्ड ऑफर नहीं करता। इसके साथ साथ हर महीने नए नए Credit Card आते रहते हैं जो अलग अलग तरह के ऑफर्स लाते रहते हैं, और इसीलिए लोग अपने पास आजकल एक से ज़्यादा Credit Card रखना पसंद करते हैं ताकि ज़रूरत पड़ने पर सिचुएशन के हिसाब से वो Credit Card को यूज़ कर सके। लेकिन एक individual अपने पास कितने Credit Card रख सकता है और Multiple Credit Cards के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या होते हैं, इन सभी चीज़ों के बारे में आपको अच्छे से इंफॉर्मेशन होनी चाहिए और तभी आपको Multiple Credit Cards को अपनाना चाहिए। और इन्हीं सवालों के जवाब देने के लिए हमने आज का ये वीडियो आप सभी के लिए बनाया है। अब जैसे हम अपनी पिछली कुछ वीडियोस में अलग-अलग तरह के Credit Cards और उनके बेनिफिट्स के बारे में जान चुके हैं, लेकिन इस वीडियो में हम एक और इंपॉर्टेंट चीज़ डिस्कस करेंगे कि हमको आखिर कितने Credit Card रखने चाहिए और क्योंकि हर काम के लिए लोग अलग Credit Card रखना पसंद करते हैं तो क्या इतने Credit Card रखना अलाउड भी है। तो देखिए, सबसे पहले तो मैं आपके इसी क्वेश्चन का जवाब दे देता हूं कि आप जितना चाहें उतने Credit Cards को रख सकते हैं। आरबीआई यानी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ने इस पर कोई भी लिमिट नहीं लगा रखी है। बस इसमें आपको थोड़ी बहुत दिक्कत ये हो सकती है कि आप जब भी कोई नए Credit Card लेंगे तो आपको हो सकता है उसमें हर बार अप्रूवल ना मिले, क्योंकि बैंक्स Credit Card को इशू करने से पहले आपके इनकम प्रूफ, credit score, आपकी लोन और डेट की हिस्ट्री को देखकर ही आपको कार्ड इशू करते हैं। इनफैक्ट एक रिपोर्ट के हिसाब से 2023 में इंडिया में किसी individual के पास ऑन एन एवरेज दो Credit Card हैं। अब देखिए, आप Credit Cards को कितने भी रख सकते हैं, लेकिन सवाल ये है कि आपको कितने रखने चाहिए। तो देखिए, इसका जो आंसर है वो बहुत सारे फैक्टर्स पर डिपेंड करता है। वेल, बहुत से एक्सपर्ट्स का मानना है कि ज्यादा Credit Cards रखने पर आपका जो credit score है उसमें एक बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट देखने को मिलती है। वहीं बहुत से लोगों का ये भी मानना है कि अगर किसी इंसान के पास एक से ज्यादा Credit Card हैं और वो उनको अच्छे से मैनेज नहीं कर पाता है तो इसका उसके credit score पर बहुत ही बुरा इंपैक्ट पड़ सकता है और ये भी हो सकता है कि उसका credit score 50 से 100 पॉइंट्स तक गिर जाए। तो अब सवाल आता है कि आखिर सही Credit Card नंबर क्या है। तो देखिए, अगर आपने नया नया Credit Card को यूज करना शुरू किया है तो आपके पास तीन से ज्यादा Credit Card तो बिल्कुल भी नहीं होने चाहिए, क्योंकि बहुत सी रिपोर्ट्स ये सजेस्ट करती हैं कि इंडियंस अपने जनरल एक्सपेंसेस के लिए कोई एक कार्ड और स्पेसिफिक कैटेगरी के खर्चे के लिए कोई अलग तरह का कार्ड यूज करते हैं। इसलिए दो तीन Credit Card से तो आपका काम अच्छे से चल सकता है। लेकिन ये जो नंबर है ये सिर्फ एम्प्लॉयड लोगों के लिए है। अगर स्टूडेंट्स अपने लिए कोई Credit Card लेने के बारे में सोच रहे हैं तो उनके लिए अलग से कार्ड्स अवेलेबल हैं जो उनकी नीड्स और रिक्वायरमेंट को ध्यान में रखकर बनाए जाते हैं। अब चलिए इसके बाद ये जानते हैं कि अगर आपके पास मल्टीपल कार्ड्स हैं तो इसको यूज करने के एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या-क्या हो सकते हैं। तो Multiple Credit Card आपको बहुत सारे एडवांटेजेस दे सकते हैं। जैसे अगर आप अपने कार्ड को बहुत ही अच्छे तरीके से यूज करें तो ये आपके लिए एक प्रॉफिटेबल अपॉर्चुनिटी बन सकती है। आप Multiple Credit Card को अपनी सुविधा के हिसाब से जो Credit Card आपके लिए स्पेसिफिक सिचुएशन में फिट बैठते हैं उनका यूज कर सकते हैं। डिफरेंट बैंक्स डिफरेंट पर्पस के लिए बहुत सारे Credit Card इशू करते हैं, जैसे कि रिवॉर्ड Credit Card जो एंट्री लेवल के लिए काफी अच्छा Credit Card माना जाता है और डेली लाइफस्टाइल एक्सपेंसेस के लिए तो इसको एक आइडियल कार्ड माना जाता है। वहीं HDFC money back card भी कैशबैक पर्पसेस के लिए काफी अच्छा कार्ड है। इसकी ज्वाइनिंग फी पांच सौ रुपए है और इसको अगर आप बुक माई शो, मिंत्रा या फिर बाटा एटसेट्रा में यूज करोगे तो आपको लगभग पाँच सौ रुपए तक का वाउचर भी मिल सकता है। ऐसे ही अलग अलग तरह के credit cards के बारे में जानने के लिए और उनको परचेज करने के लिए आपको हमारी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और पिन कमेंट में एक लिंक मिलेगा अर्न करो का। आप वहां पे जाके डिफरेंट credit cards के बारे में इंफॉर्मेशन ले सकते हैं और उनको वहां से परचेज भी कर सकते हैं। अब Credit Card लेने से पहले बैंक देखिए ये भी चेक करता है कि अगर आपने कोई लोन लिया है तो आपने उसकी इंस्टॉलमेंट में कोई देरी तो नहीं की है, क्योंकि अगर आपका लोन क्लियर करने का रिकॉर्ड काफी अच्छा होगा तो इससे आपका जो credit score है उसमें काफी ज्यादा इंप्रूवमेंट होगी और फ्यूचर में आपको लोन लेने पर कोई भी प्रॉब्लम फेस नहीं करनी पड़ेगी। तो चलिए अब आपने एडवांटेजेस तो जान लिए, अब multiple credit card होने के डिसएडवांटेजेस को भी देखते हैं। तो देखिए multiple credit card को यूज करते हुए सबसे बड़ी दिक्कत तो ये है कि इतने सारे कार्ड्स को मैनेज करने में काफी दिक्कत आ सकती है। इसमें सबसे बड़ा रिस्क तो ये है कि देखिए कई बार क्या होता है कि जितना आप पे बैक कर सकते हो उससे ज्यादा का आप क्रेडिट ले लेते हो। अब देखिए क्योंकि multiple credit cards हैं तो इनकी अलग अलग interest rate, due date, minimum payment और अलग अलग तरह के और भी चार्जेस होंगे जो आपने अगर अच्छे से मैनेज नहीं किया तो एक साथ आपके लिए काफी बड़ा बर्डन बन सकती है। वहीं अगर आप अपना डेट नहीं चुका पाते हो तो आप पर कुछ एडिशनल चार्जेस भी लगाए जा सकते हैं और उसमें आपका इंटरेस्ट रेट भी काफी ज्यादा हाई हो जाता है। तो देखिए इन सबका बहुत ही स्मार्ट सोल्यूशन ये है कि आप जितने Credit Card को मैनेज कर सकते हैं सिर्फ उतने ही यूज करें और साथ ही साथ आपको इन छोटी छोटी बातों का भी ध्यान रखना है, जैसे कि आप अपने क्रेडिट बैलेंस को लेकर अपडेटेड रहें, आपका जो भी डेट अमाउंट है उसको ड्यू डेट से पहले ही क्लियर कर दें, अपनी क्रेडिट रिपोर्ट को टाइम टू टाइम चेक करते रहें ताकि आपको अपनी क्रेडिट हिस्ट्री और स्कोर का पता चलता रहे, और अपने Credit Card को सिर्फ जरूरत के टाइम पर ही यूज करें, ना कि शौक के तौर पर। तो I hope आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। अगर आप अपने लिए एक अच्छा Credit Card चूज करना चाहते हो तो उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन और पिन कमेंट में मिल जाएगा। एक बार जाकर अर्न करो को जरूर चेक करें। Thank you.